Hello Friends, Welcome to Talent Crafts Hello Friends, आज की इस वीडियो में मैं आपको Automatic Railway Gate Controlling का प्रोजेक्ट बताने वाला हूँ तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले मेरे पास एक adapter है जो की 12V 1A का है इस adapter को मैंने यहां से इस power supply पे दिया है जो की यहां से 12V मिलेगा यह 7805 यह 7805 क्या करेगा है 12V को 5V पे convert करेगा यह 5V और यह ग्राउंड उसके बाद यहां पर मैंने दो रिले लिये रिले 1 रिले 2 मैं आपको जोंग करके दिखा देखता हूँ तो यह रिले कोपेट करने के लिए मैंने आप लिया है ट्रांजिस्टर BC547 सेम यहां पर यह दो रिले करेंगे क्या एक्चुल में यस यह दो रिले इस मोटर को क्लॉकवाइज और एंटे क्लॉकवाइज रोटेट करेंगे और यहां पर दोनों रिले को सिंगनल मिलेगी इस आईयर से यहां पर यह आईयर की सरकिट है मैं आपको दिखा देता हूं यह है आईयर एलेडी और यह है अपना फोटो डायवर यहां पर यह जो आइसी है इस अपना ओपेम अलम 3-5-8 और यहां पर यहां पर यहां पर ऑब्जेक्ट आगा जैसे इक और ट्रेन आएगी यहां पर भी यह और यह है मेरी एक train त्वाइब जो कि आटोमेटिक चलती रहे कि यहां पर मैंने एक white seat यूज की हुई है रिजन यह है कि IR कभी भी black surface को sense नहीं कर पाता इसलिए मैंने यहां पर white seat यूज की अब मैं इसको आपको rotate करके दिखाता हूं तो फ्रेंट्स यहां पर देख सकते हैं कि train automatic चल रहा है मैं इसको 230 volt supply दे देता हूं उसके बाद मुझे यह switch यहां से on करना है यह जैसे यहां की आप देखिए हैं कि मैंने इस सेंसर को पास में रख लिया और इस सेंसर को यहां पर जैसे यह सेंसर आएगा गेट ओपन हो जागी और दूसर सेंसर अगें डाउन हो जागी ओपन क्लोज इस फ्रेंड्स यह जो प्रोजेक्ट है यह प्रोजेक्ट विदाट मैक्रो कंट्रोल बेस है चैनल इटारेंट काफ्ट को सब्सक्राइब केजिए लाइक केजिए और सेर केजिए थैंक्यू